मैं अपने वादे के अंसार आइबरो सुरीज की फॉस्स क्लास को लेकर आगे हूं लेकिन आप लोग कॉमेंट राएक करने में बहुत ही कंजूसी करें आप लोग वीडियो को पूरा देखें लाइक करें और कॉमेंट तो जादा से जादा करें ताकि मुझे पता चल सके कि आ आप लोग को आईब्रो सोजुरी किया के प्राद्लम आ रहे हो थाकि 김े उसे दूर कर सको आईब्रो खीडियों से मेरे जो इस्क्रीन पे आ रहे हैं आप लोग उसे जरूद चेक करें कि अजय को पे लाइ कर आगी हूँ आज में आप लोग के लेकर आज पर्स्ट क्लास को कु जिसमें आज मैं आप लोग को बताने वाली हूँ किए आज किया क्या जो जूरत होता है आज का जो लिए वीगनर के लिए है जो आईगरो त्रेडिंग बिलकुल भी नहीं जाते हैं उनके लिए यह क्लास और यह सिरीज स्टार्ट की हूँ जिस सिरीज का या अज का फॉस्ट लास है जिसमें आज में आप लोगों को बताने जा रहे हूँ कि आईगरो के लिए क्या चीज आपको ज़रुवत परेगा चाहिए आपको है प्लग कल आईपलो फींस और सीजर सीजर हो जो होगा वह बहुत ही छोटे साइज का होगा यानि कि इस तरह का देख सकते हैं कि इस तरह का सीजर होगा और आपका जो धागा होगा वह आप मार्केट में कहीं से भी ले सक आपके किसी भी दबगे के ऊपर आप यहां पर देखेंगे कि आपको फोटी लिखा हुआ होता है तो आपको आइब्रो थेडिंग के लिए यही दागा लेना है फोटी नंबर का जो कि आप अंदर से मैं अंदर से खोल के दिखा दे रहें आप लोगो कि यह किस तरह का होता ऊपिसी इस तरह से निकाल देंगे लिए यह छूपा होथा अब आप इस तरह से निकाल लेते हैं तो यह अपका दागा से ईजिली निकल जाता है इसी तरह से दूसरा वाला जो है ग्रीन कलर का उसे निया вмe यह वी सेम ऐसा ही होता है बस इसका color change है, brand change है, यह रहा, दूसरा, इसका भी यही होता है, इसी तरह से इसका भी यह पैक किया होता है धागा, आप यहां पे पेपर की नीचे आएंगे, यहां पे अपका धागा का first छोड चिपा रहता है, जैसे आप यहां से निकाल लेंगे, और यह यहां से आपका निकल जाएगा, तो इस तरीके से आप धागा को निकाल सकते हैं, तो guys, यह है 40 नंबर का धागा thread, जिसे आप आईवरो के लिए यूज करते हैं, तो guys, अब मैं आप लोग को आगे बता रही हूं कि यहां के लिए जो आपका सबसे इंपॉर्ण जो कि हम लोग आईवरो पेटिंग के बाद कस्रमर पे यूज करते हैं, लगाते हैं, और प्लकर और आईवरो पेंसल जो है, यह यह वीगनर्स के दे हैं, जब उनसे होता है, कभी-कभी कि एक बाल नकी निकल पा रहा है, तो उसके लिए लिए प्लकर के यूज करेंगे, औ अगर कभी आईवरो में किसी भी तरह का प्रॉब्लम प्लकर और आईवरो पेंसल जरूरी नहीं है, क्योंकि जब परफेक्ट आईवरो बनाना सीख जाएंगे, तब आपको इस दोनों का जवरत नहीं परेगा, तो इस तरह से हम लोग को यहाँ पे त्रेड, जलकम किस तरह से हारी हुआ है तो मैं आपलोग को बता नहीं जोहरे हूं कि किस तरह से दागा को चला इन जो Corporate đến कितर से तरीके शलाना जोने है , हम किस तरह से पकर नहीं से चलांगे है अब लोग के लिए जो भी मैं आप लोग के लिए जो डू बीडियो हो वगी अपना रही हूँ वोग तब पहुंच है और आप लोग साले वीडियो उटने і तो गैस और आप लोग ज्यादा से ज्यादा उससे लाइक और कॉमेंट करें, कॉमेंट में आप लोग मुझे बताएं कि आप लोग और क्या जानना चाहते हैं, आइब्रो से रिलेटेड या फिर ब्यूटी से रिलेटेड जो भी कुछ मैं आप लोग के लिए वीडियो दे रही हूँ, ब्यूटी से, हेर से, मेकप से, और थ्रेड से कास ख या कि मैं कैसे समझगी कि आप लोग को क्या चाहिए, तो और चलिए, आगे मैं बताती हूं कि धा थाँडंगे को कैसे पकड़ना ए, तो यह देखिए धागे का यह फ़र्स फोर इसे अप लोगो अपनी दाश से दवाना है, आप लोगो इसे पीछे वाले दाश से दवाना अपने हाथ में बखकर ने अपन यसी मुट्टी में पकरना है और भी अपने फिंगर के फिंगर से ही स्साल निकार है और यद्धम के तरह से इस तरह ओय 그걸 आर डिया निश्गे पर limited के परदाई करेंगे इसमें इस तरह से फसाएंगे और फसाने के बाद आप ऐसे किए और फिर यह जो थंब है इस थंब को आप इस तरह से इससे पकरेंगे और इससे तीन बार रपेटेंगे यह दो तीन अब तीन से पांच बार तक लपेट सकते हैं इससे जादा आपको नहीं रपेटना है और इ काहिसे चलाना है सभिय सभिय को अभी प्राफिस करने हीं कि आप सब्सक्राइब अब लुक काने हो जाया तो छोटा हो घ्रिया कि जढ़ी तो इसे छोटा हो पेडा करेंगे बढा कैसे की छोटार होगे तो फिससे अब इसे अधेश्य कर लेक्टियक को को फोड़ के इतने इने इतने लिए काम करना है इस्सास रफिटना है और इस्स चल्पन नहीं आण कि यह इस्त है अबसक्तियर फिर एकन्स टाए यह अबस है तक Sue kr5 जो क्यों प्रतुकर से जबρού तक अवाजवने लिए अधागे से इस तरह को जब आवाज आने लगता है इसलोह जो क्त-व करते हैं वोफ इस द्हागे पार नीवहां सकते हैं इतना कड़ूए की किस तरह से आप लोगों को भाल को पकड़ से इस फ़र बाल बाल को पकरेंगे तभी तो वो निकल पाएगा तो नेफ्ट वीडियो में आप लोग के लिए लेकर आने वाली हूँ किस तरह से आप इस लुक में फसाएंगे और निकालेंगे तो तब तक आप यह प्रैक्टिस कीजिए और ज्यादा से ज्यादा कोमेंट कीजिए मुझे काईसा लग रहा है और आप लोग और क्या जानना चाहते हैं और एक लाइक तो जरूर कर दीजेगा और अपने फ्रैंड्स और फैमिली के साथ भी सेयर कीजिए ताकि वो भी इस वीडियो का वैनेफिट ले सके तो गईस नेक्स वीडियो तक के लिए टेक्या थैंक्यू ब है झाते हैं